हमिरपूर के डॉक्टर राधार किशन मेडिकल कॉलेज के छातरों को शेक्षिंग चुनोतियों का परभावी डंग से सामना करने अध्यन एवं कौशल विकास के गुर सिखाये जा रही हैं एकडमी ब्लॉक में एक आत्म सवर्दन कारेशाला में केरल सरकार के तहत स्वेता संस्ता अनुसंधान और शिक्षा केंदर कालिकट के सोजने से मेडिकल कॉलेज में आठ दिवसी कारेशाला में नए चातरों को उपर शिक्षिंदी आ जा रहा है ट्रेनर सिवेता ने बताया कि डॉक्टर के पेशे में किस तरह से बाचित की जानी चाहिए और किस तरह से मरीजों की देखभाल की जाती है इन सभी बातों को ध्यान में रखते हुए नए MBBS चातरों में आत्म विश्वास बढ़ाने के लिए कारेशाला में सिखाया जा रहा है उन्होंने कहा कि सभी विद्यार्थी स्कूल के पलचात कॉलेज के नए मौहल में परवेश करते हैं इसलिए विद्यार्थीों के आत्म विश्वास को बनाए रखने के लिए इस तरह की कारेशाला अगरत जरूरी है उन्होंने कहा कि छातरों के आत्म विश्वास तरकों बेहतर बनाने के लिए रंग मंच जैसी ट्कनिक का उपियोग भी किया जा रहा है हम लोग जो यहां आर्टिन की वरक्शॉप कर रहे हैं यह परस्नालिटी पे है कम्यूनिकेशन पे है और भावी डॉक्टर कैसे बातचीत करेंगे पेशिंट से वो बहुत जरूरी है और देखें डॉक्टर और पेशिंट का संबन्द बहुत जरूरी है तो हम यही सिखा रहे हैं confident बने इमांदार बने अपनी responsibility समझें और किस तरह से बातचीत करें और आगे बढ़ें और एक अच्छे इंसान बने वो बहुत जरूरी है एक डॉक्टर के लिए तो यहां अलग-अलग किसम की ट्रेनिंग हो रही है थेटर पे ट्रेनिंग है communication पे है body language पे है टीम बिल्डिंग पे है और आप कैसे अपने patient के साथ connection बनाते हैं यह सारी चीज़ें करें जारी overall एक personality development पे काम किया जा रहा है डॉक्टर्स का और किस तरह से वो as a team मिलके काम कर सके अच्छा है करीब 100 से जादा बच्चे हैं और बहुत उत्साहित हैं और सीखना चाहते हैं करना चाहते हैं लगन है उनमें करमट हैं और पुरा staff यहां का बहुत अच्छा है पुरा जो पुरा school है वो support कर रहा है इस चीज़ को और मुझे लगता हर school को यह करना चाहिए ऐसी प्रोग्राम्स करते रहने चाहिए होने शिक्षा ग्रेंट कर रहे MBBS चातरों ने बताया कि MBBS चातरों के लिए इस तरह की कारेशाला में रोजाना बहुत कुछ सीखने को मिल रहा है और professional development में भी काम आने में अच्छी चीज़ें सीखी जा रही है और जो चीज़ें हमारे professional development में हमें help करेंगी वो चीज़ें ये लोग हमें सिखा रहे है वहीं चातराओं ने बताया कि Communication Skill के साथ खुद को डॉक्टर के पेशे में कैसे तयार हो सब कुछ सिखाया जा रहा है उन्होंने कहा कि वर्कशॉप में चातरों में आतम विश्वास बढ़ रहा है और भविश्य के लिए इस तरह की वर्कशॉपे काफी फाइदे मन्स साबित होती है Sir मेरा नम सुना लिए है इस बीन अनुरेबल एक्सपिरिंस बिंग है Sir Chris वर्य हमें कैसे ऐसा बता रहे है कि पेशिट जब आये तो उसके साथ कैसे कॉम्मिनिकेट करें हम कैसे उसकी बीमारियों के बारे में जान सके How do we know about his illness और हर illness वो हमें बता रहे है कि हम कैसे उनके साथ interaction करे कैसे एक बेटर सुसाइटी बना सके कि मतलब पेशिट खुल के हमें हर चीज बता सके तो मतलब एक फ्यूचर डॉक्टर के लिए तो यही चाहिए ना कि वो अपने पेशिट को जान सके तो यही हमें यहाँ सिखा रहे है हमारे अंदर transformation आया है हम एक जो पहले सांते उससे अब एक हपते के बाद हम लोग मुझ अच्छा पील कर रहे हैं और हम लोग सब एक दूसरे को अच्छे सब जान रहे हैं I am Shreya Dhiman I am from Noorpur district Kangra Himachal Pradesh Crest में जो T word है last का it is transformation So we are feeling transformation within us and we are so honored to have such nice and qualified teachers between us So we are so honored and privileged to have such teachers and I am very happy and I am feeling so excited about Crest My name is Shweta and I am from Shimla The experience was awesome as the future doctors हमें patient के साथ deal करना है So they are telling us how to prepare for that Okay we have to, मतलब उनके साथ अच्छे से treatment करना है हमें life की फंडे सिखा रहे हैं ये लोग और हमें किस तरीके से अच्छी personality बनना है ये साथ हमने सीखने को मिला तो बहुत अच्छा experience है, it was good Myself Sanjana Sharma, मैं रामपूर से हूँ Crest एक बहुत अच्छी वर्क्शॉप और गिनाइस की है हमारे लिए जिससे हमें बहुत personality development के लिए फायदा हो रहा है इससे हमें communication skills बताया जा रहे हैं जो हम खुद अपने अंदर feel कर सकते हैं हमें introspection करने का एक तरीका बताया जा रहे हैं कुद को introspection करो और अपने आपको expression express कर सको तो क्रेस्ट बहुत ही फायदे मंद है क्रेस्ट हमारे लिए बहुत ही helpful रहा है क्रेस्ट का जो टी है that means transformation we can even feel transformation in ourselves इसने हमारा अंदर एक personality development में help की है जिसके वज़े से आज शायद हम आगे future में और अच्छा कर सकते हैं अपने future के साथ and हम लोग अच्छे से communicate कर सकते हैं with people thank you